Hello everyone, welcome to paramedical Vigyan. आज का हमारा लेक्चर है immunity के ऊपर। आज हम जानेंगे immunity क्या होता है, immunity कितने Types की होती है, कौन-कौन से उसके प्रकार होते हैं, सबको हम अच्छे से आज के लेक्चर में कवर करेंगे। सबसे पहले हम देखते हैं immunity की definition. Immunity refers to the body's ability to defend itself against harmful pathogen and their products. तो हमारी बॉडी की कैपेबिलिटी होती है, एबिलिटी होती है, क्षमता होती है कि वो डिफेंड कर सके, बचाव कर सके किससे, अगेंस्ट हार्मफुल पैथोजन। कोई भी हो सकता है हार्मफुल पैथोजन जो भी आपकी बॉडी में डिसीज कॉज कर सके, या फिर उस पैथोजन से निकलने वाले प्रोडक्ट्स जो भी वो टॉक्सिन रिलीज कर रहा है, कुछ जहरीला पदार्थ रिलीज कर रहा है जो कि आपकी बॉडी में जाके नुकसान पहुंचा सकता है, उससे लड़ने की जो कैपेबिलिटी होती है बॉडी की, उसको हम क्या बोलते हैं, immunity बोलते हैं। अब हम देखते हैं immunity के Types. Immunity देखो दो टाइप की होती है, innate और Acquired. Innate का मतलब होता है बाय बर्थ, जन्म से जो बच्चा पैदा होके, जब बच्चा पैदा होता है और immunity लेके निकलता है, उसको क्या बोलते हैं हम, innate immunity. और Acquired मतलब होता है जो जन्म के बाद जो बच्चे को मिलती है उसको क्या बोलते हैं हम, Acquired immunity बोलते हैं। Innate में तीन आती हैं हमारी, स्पीशीज, रेशियल और इंडिविजुअल। इसको देखेंगे अभी हम क्या होता है तीनों। Acquired जो है उसमें दो चीजें आती हैं, Active और Passive. Active acquired immunity और Passive acquired immunity. और दोनों ही जो हैं ये Active और Passive, इनमें दो दो आते हैं, Natural और Artificial मेथड्स। इनको हम अच्छे से डिटेल में जानेंगे, लेकिन उससे पहले हम innate और Acquired immunity को अच्छे से जान लेते हैं कि innate immunity क्या होता है और Acquired immunity क्या होता है। तो ये चार्ट देखिए आप, इस चार्ट में आपके कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, इधर आपकी innate immunity है और इधर आपकी Acquired immunity है। सबसे पहले हम देखेंगे नेचर, कि आपका नेचर कैसा है। तो innate immunity कैसी होती है, नॉन स्पेसिफिक डिफेंस मैकेनिज्म इसका होता है, मतलब कि आपका कोई भी बैक्टीरिया आ जाए, पैथोजन आ जाए, कोई भी आ जाए, वायरस आ जाए, कुछ भी आ जाए, वो काम एक ही तरीके से करेगी, ठीक है। तो उसको क्या बोलते हैं हम, innate immunity का आपका ये मैकेनिज्म होता है, नेचर ये होता है, नॉन स्पेसिफिक मैकेनिज्म। लेकिन Acquired immunity कैसी होती है, हाईली स्पेसिफिक होती है ये, मतलब कि अगर बैक्टीरिया आया इस तरीके का तो इस तरीके से उसको एक्ट करना है, ऐसे बैक्टीरिया आएगा तो वैसा बैक्ट, तो ऐसे एक्ट करना है उसको, तो मतलब कि हर चीज का उसको पता होता है कि कौन सी इसके एंटीजेंस हैं, उसके खिलाफ कौन सी एंटीबॉडीज प्रोडक्शन करनी है उसको, सब कुछ उसको पता होता है। तो हाईली ज्यादा स्पेसिफिक होती है। और इसका प्रेजेंस की बात करें हम कि प्रेजेंट एंड बर्थ, तो innate immunity जैसे मैंने आपको बताया कि ये बर्थ से प्रेजेंट होती है, जबकि जो आपकी Acquired immunity होती है वो जन्म के बाद आपकी डेवलप होती है बच्चे के अंदर। रिस्पॉन्स टाइम की हम बात करें तो innate immunity जो होगी वो इमीडिएटली रिस्पॉन्स करेगी पैथोजेंस के ऊपर, जो भी हमारे डिसीज कॉज कर रहे हैं, तुरंत उस पर जो एक्ट करती है। सबसे पहले immunity कौन सी होती है हमारी, innate immunity होती है। और जो Acquired immunity होती है उस पर जो आपका रिस्पॉन्स होगा वो थोड़ा डिलेड होता है जब उसका सबसे पहला एक्सपोजर होता है। सपोज करो आपकी बॉडी में कोई पैथोजन है, वो सबसे पहली बार एंटर जब कर रहा है, तभी इसको बोला है हमने इनिशियल एक्सपोजर।
सबसे पहली बार अगर एंटर करेगा तो immune system उसको पहचान नहीं पाएगा। तो उस टाइम पे हमारा innate immunity वाला जो काम है ना, वो सबसे ज्यादा ही इमीडिएट आपका काम करेगा। लेकिन अब मैं बताऊंगा जब दोबारा अगर आएगा ना तो उस टाइम पे acquired immunity जल्दी काम करती है। ओके, फिर आता हमारा स्पेसिफिसिटी। तो इसमें स्पेसिफिसिटी लैक होती है, लेकिन ये हाईली स्पेसिफिक होता है। यानी कि बताया था ना आपको नॉन स्पेसिफिक लैक स्पेसिफिसिटी, तो स्पेसिफिक किसी एक बैक्टीरिया के खिलाफ या एक पैथोजन के खिलाफ इस तरीके से काम नहीं करती, सबके लिए एक तरीके से ये काम करती है। जो Acquired immunity होती है ये हाईली स्पेसिफिक होती है और हर एक बैक्टीरिया, पैथोजन, वायरस सबके खिलाफ ये अलग अलग तरीके से काम करती है। मेमोरी रिस्पॉन्स की हम बात करें तो इसमें कोई मेमोरी नहीं होती है innate immunity में। No enhanced response upon subsequent exposure to the same pathogen, यानी कि जो बैक्टीरिया हमारी बॉडी में पहले भी आया था और चाहे वो दो बार घुस जाए, तीन बार घुस जाए, चार बार घुस जाए, हमारे innate immunity एक ही तरीके से काम करेगी। ठीक है, क्योंकि इस प्रकार कोई मेमोरी नहीं है कि उस बैक्टीरिया से हमने कैसे लड़ा था पहले। लेकिन Acquired immunity कैसी होती है, इसके पास मेमोरी होती है। ठीक है, तो जब वो आपका पैथोजन अगर एक बार बॉडी में एंटर कर गया तो एक बार तो उससे झेल लेगी, उसके बाद अगर दोबारा एंटर करा तो वो पूरी अलर्ट रहती है कि ये वाला बैक्टीरिया को मैंने इस तरीके से मारा था तो मैं इस तरीके से उसको ऐसे मारूंगी, ये वाले एंटीजन के खिलाफ मेरे को इस तरीके से एंटीबॉडी प्रोड्यूस करनी है। अब हम देखते हैं कंपोनेंट्स के बारे में। तो innate immunity में क्या होता है, हमारे फिजिकल बैरियर होते हैं, जैसे कि हमारा स्किन हो गया, केमिकल डिफेंस होता है, स्टमक का आपका एसिड होता है, हमारे पेट के अंदर जो एसिड होता है एचसीएल, वो आपका फाइट करता है। सेलुलर कंपोनेंट्स होते हैं जैसे कि हमारा मैक्रोफेजेस हो गया, न्यूट्रोफिल्स हो गया, ये सब क्या करते हैं, उस पैथोजन को खा जाते हैं। ओके, अब हम देखते हैं Acquired में। Acquired में आपके कंपोनेंट्स कौन से होंगे, बी सेल्स और टी सेल्स। चार्ट में आगे कंटिन्यू करें हम तो इसमें आता है एंटीबॉडी प्रोडक्शन। तो does not involve antibody production, तो innate immunity में एंटीबॉडी का प्रोडक्शन नहीं होता है, जबकि जो Acquired immunity होती है उसमें बी सेल प्रोड्यूस करता है एंटीबॉडीज। बी सेल आगे जाके प्लाज्मा सेल बनाएगा और प्लाज्मा सेल आगे जाके आपके क्या बनाएंगे, एंटीबॉडीज बनाते हैं। तो बी सेल एंटीबॉडीज प्रोड्यूस करेगा, आपका ह्यूमरल immunity का ही पार्ट होता है। ओके, फिर आता है हमारा इसके बाद सेलुलर अटैक। तो cells like macrophages engulf and destroy pathogen. तो इसमें जो होते हैं सेल्स, जैसे कि आपका मैक्रोफेजेस हो गया, न्यूट्रोफिल्स हो गया, बाकी जो डब्ल्यूबीसीज होते हैं वो क्या करते हैं, उसको खा जाते हैं, उसको फैगोसाइटोसिस करके हमारे बैक्टीरिया पैथोजन को खा जाएंगे, उसको डिस्ट्रॉय कर देंगे। लेकिन Acquired immunity में क्या होता है, T cell directly attack infected और एबनॉर्मल सेल। क्या करेगा हमारा टी सेल, वो डायरेक्टली अटैक करता है इन्फेक्टेड या फिर एबनॉर्मल सेल पे। तो जिस बैक्टीरिया, जो बैक्टीरिया जिस सेल के अंदर जाके अपना, अपना हार्बर कर रहा है, अपना घर बनाना चाह रहा है, वो टी सेल क्या करेगा, उस डायरेक्ट एबनॉर्मल सेल को, क्योंकि सेल तो अब एबनॉर्मल हो गया वो हमारी बॉडी के लिए, तो उस पूरे पूरे सेल पे अटैक करता है कौन, हमारा टी सेल।
अब हम बात करते हैं इसके बाद इफेक्टिवनेस की। तो innate immunity provide immediate but relative less effective defence. तो innate immunity कैसी होती है, तुरंत तो आपका रोल प्ले कर देगी, तुरंत तो आपको बचाएगी, लेकिन इसका डिफेंस जो होगा वो थोड़ा कम इफेक्टिव होगा एज कंपेयर टू Acquired. ये कैसी होती है, provides a more effective and tailored defence specially upon re exposure to the same pathogen. तो ये इसका जो इफेक्टिव होती है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी होती है। अगर एक आपका पैथोजन दोबारा एंटर कर रहा है तो दोबारा तो अगर वो घुस गया बॉडी के अंदर तो वो तुरंत उसको बाहर निकाल के फेंक देगी, ठीक है, तुरंत उसको मार देगी अगर री एक्सपोजर उसका हो जाता है तो। फिर आता है हमारा ड्यूरेशन ऑफ immunity. तो innate immunity general provide short term protection. तो इसमें आपकी प्रोटेक्शन कैसे होगी, कुछ ही टाइम के लिए होगी, लेकिन Acquired immunity कैसी होगी, लॉन्ग टर्म प्रोटेक्शन आपको देगी। Often life long due to memory cells, क्योंकि इसके पास क्या है, मेमोरी सेल्स हैं। तो जब भी वो आप किसी पैथोजन से लड़ेगी तो उसके खिलाफ जब फाइट करेगी तो अपना प्रोसेस याद कर लेगी कि ये ये एंटीजन के खिलाफ मैंने ये ये करके एंटीबॉडी बनाई थी। इसके एग्जाम्पल्स हैं हमारा innate immunity के स्किन हो गया, म्यूकस मेम्ब्रेन हो गया, हमारे फैगोसाइटिक सेल्स हो गए। और Acquired immunity के जो एग्जाम्पल्स हैं वो है हमारी एंटीबॉडीज और साइटोटॉक्सिक टी सेल्स। तो अब देखते हैं innate immunity को। Innate immunity में हमने क्या देखा, मेन मेन चीज देख लेते हैं कि ये इनबॉर्न immunity होती है, बचपन से हमें मिलती है, और इसका दूसरा नाम क्या होता है, नेटिव immunity और natural immunity. Innate immunity act as the first line of defence against particular micro organism. तो आपका जो भी पैथोजन होगा उसके खिलाफ जो फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस होगा वो कौन होगा, हमारा innate immunity होगा। तो जब भी आपकी बॉडी में कोई पैथोजन एंटर करेगा सबसे पहले innate immunity उससे फाइट करती है। नॉन स्पेसिफिक इम्यून रिस्पॉन्स होता है आपका, ये स्पेसिफिकली एक पर्टिकुलर पैथोजन के खिलाफ काम नहीं करेगी, जैसा भी कोई पैथोजन आ जाए सब तरीके से सेम ही फाइट करेगी ये। Innate immunity is provided by various component such as skin, mucous membrane, phagocytic cells etcetera. तो innate immunity में आपको क्या होता है, ये सारे कंपोनेंट्स होते हैं, स्किन हो गया, म्यूकस मेम्ब्रेन हो गया, हमारे फैगोसाइटिक सेल्स हो गए, जैसे कि आपके डब्ल्यूबीसीज। अब हम देखते हैं types of innate immunity. Innate immunity में हमारे क्या क्या चीजें आती हैं। सबसे पहला आता है हमारा स्पीसीज immunity. स्पीसीज मतलब पर्टिकुलर एक स्पीशीज की बात हो रही है। If one species is resistant to a certain infection, अगर कोई स्पीशीज है वो रेजिस्टेंस है एक सर्टेन इन्फेक्शन के लिए, कोई भी इन्फेक्शन हो सकता है, और दूसरी स्पीशीज जो है उसके लिए ससेप्टेबल है, यानी कि उसमें जाके वो इन्फेक्शन कॉज कर सकता है, तो क्या होगा, स्पीशीज immunity होगी। आपको एग्जांपल समझाता हूँ। ये देखिए, एक बर्ड है और एक ह्यूमन है, ठीक है।
तो आपका ये एक बैक्टीरिया है, फॉर एग्जांपल आपका बैसिलस एंथ्रस एंथ्रेसिस का, जो कि एंथ्रेक्स कॉज करता है आपको। तो अगर ये बैक्टीरिया आपके बर्ड के अंदर जाएगा तो बर्ड को कोई बीमारी कॉज नहीं करेगा, लेकिन यही बैक्टीरिया अगर ह्यूमन के अंदर चले जाए तो उसको बीमारी हो जाएगी। तो ये क्या थी, बर्ड इसके लिए रेजिस्टेंट थी इस बैक्टीरिया के लिए। लेकिन यही बैक्टीरिया अगर ह्यूमन में जाके इन्फेक्शन कॉज करना चाह रहा है तो ह्यूमन क्या है इसके लिए ससेप्टेबल है। तो यानी कि बर्ड को क्या है, immunity है। कौन सी immunity है, स्पीसीज immunity. इसकी पूरी स्पीशीज इम्यून है, ठीक है, क्योंकि आपका बर्ड का जो टेम्परेचर होता है ना वो बहुत ज्यादा वार्म होता है, तो वार्म ब्लडेड होती हैं आपकी बर्ड्स। तो बैसिलस एंथ्रेसिस जो है उसमें अच्छे से सर्वाइव नहीं कर पाता। एक और एग्जांपल देता हूं आपको, आप ये देखिए कैटल है और आपका ह्यूमन है। सेम हम देखते हैं कोई आपका बैक्टीरिया है जो कि आपका स्किन इन्फेक्शन कॉज करता है, तो ये अगर कैटल में जाएगा तो कैटल को इन्फेक्शन नहीं हो पाएगा, स्किन इन्फेक्शन। लेकिन यही बैक्टीरिया अगर आपके स्किन को इन्फेक्शन फैलाने वाला जो बैक्टीरिया है आपके ह्यूमन के अंदर चले जाए तो क्या होगा, ह्यूमन को इन्फेक्शन हो जाएगा। तो यानी कि जो कैटल की जो स्पीशीज है वो क्या है, इम्यून है, किससे, स्किन इन्फेक्शन से, ठीक है। तो ये क्या हो गया, हमारा स्पीशीज immunity हो गया, यानी कि इस कैटल को क्या है, स्पीशीज immunity मिल रखी है। अब ये क्यों होता है, क्योंकि इनके जो स्किन स्किन होती है ना कैटल की, वो बहुत ज़्यादा रफ होती है एज कंपेयर टू ह्यूमन, बहुत ज़्यादा हार्ड होती है, थिक होती है, और साथ ही साथ इनकी स्किन पे क्या होते हैं, हेयर्स भी होते हैं जो कि उस इन्फेक्शन को अंदर घुसने नहीं देते। अब सेकंड टाइप देखते हैं इसमें रेशियल immunity. रेशियल immunity देखिए क्या होता है, if one race is susceptible while other race is resistant to the same infection then it is called racial immunity. आपको एग्जांपल समझाता हूं इसको, देखिए क्या होता है इसमें। जैसे कि आपका मलेरिया और येलो फीवर कॉज करने वाला जो पैथोजन है उसकी बात हो रही है इसमें। इसका एग्जांपल ले लेते हैं। लेफ्ट साइड में आप देखेंगे ये क्या है, अफ्रीकन है, और ये क्या है, एशियन है। अब मलेरिया और येलो फीवर का जो पैथोजन है अगर आपका इसके अफ्रीकन के अंदर जाएगा तो उसमें क्या करेगा, आपका इन्फेक्शन कॉज नहीं कर पाएगा, यानी कि अफ्रीकन क्या है उसके लिए रेजिस्टेंट है। लेकिन यही अगर आपका एशियन के अंदर जाए तो वो कैसा हो जाएगा, हमारा एशियन के अंदर जाके इन्फेक्शन कॉज कर देगा, मलेरिया येलो फीवर का जो पैथोजन है। तो आपका ये क्या हो गया, ससेप्टेबल हो गया इसके लिए। तो यानी कि आपका जो अफ्रीकन है उसको रेशियल immunity मिल रखी है। थर्ड टाइप की immunity के बारे में बात करेंगे हम, जो कि है हमारी individual immunity. If one individual of a certain race or caste is resistant while other individual on the same race or caste are susceptible to a certain infection, then it is called individual immunity. यानी कि पर्टिकुलर एक पर्सन की बात हो रही है, ठीक है, कि हर एक पर्सन की immunity अपनी अलग-अलग होती है। तो एक पैथोजन जो है वो एक पर्सन के अंदर इन्फेक्शन कॉज कर पा रहा है, दूसरे के अंदर नहीं कर पा रहा है। सेम रेस की हैं, सेम कास्ट की हैं, सेम जगह से हैं, हो सकता है सेम घर से भी हो, ठीक है, आपस में भाई भाई हो, लेकिन एक की immunity जो है वो कम है और एक की ज्यादा है। एक में इन्फेक्शन कॉज कर पा रहा है पैथोजन, एक में नहीं कर पा रहा है। एग्जाम्पल देखते हैं इसका भी। ये देखिए दो पर्सन है, पर्सन ए पर्सन बी, ठीक है।
अब आपका एक जो पर्सन है ये लाल वाला, इसमें क्या है, जी सिक्स पी डी डेफिशिएंसी हो रखी है इसको। जी सिक्स पी डी मतलब glucose six phosphate dehydrogenase deficiency हो रखी है इसको। तो आपका जो मलेरिया है वो इसमें आपका ढंग से कॉज नहीं हो पाएगा। तो इस ये जो पर्सन होते हैं ना वो आपके रेजिस्टेंट होते हैं मलेरिया से, क्योंकि जो मलेरिया होता है ना वो इसमें अच्छे से डेवलप ही नहीं कर पाता। मलेरिया अपनी लाइफ साइकिल इसमें पूरी नहीं कर पाता जी सिक्स पी डी डेफिशिएंसी वाले पर्सन के अंदर। लेकिन अगर ये मलेरिया का जो बैक्टीरिया आपका जो पैथोजन है, ये आपका पैरासाइट अगर इसमें चले जाए तो वो क्या करेगा, इसमें इन्फेक्शन कॉज कर देगा और पेशेंट को मलेरिया कॉज कर देगा नॉर्मल पर्सन में। लेकिन इस डेफिशिएंसी वाले में नहीं कर पा रहा है, तो यानी कि इस पर्सन को क्या हो गया, इंडिविजुअल immunity प्रोवाइड हो रखी है। ओके, तो innate immunity समझने के बाद हम चलते हैं Acquired immunity के ऊपर। देखिए Acquired immunity क्या होता है, immunity that is develop later in life after microbial infection in a host, यानी कि आपके जन्म के बाद जो आपको immunity मिलती है वो क्या होती है, हमारी Acquired immunity होती है। ये आपको इसका दूसरा नाम क्या होगा, डेवलप्ड immunity बोल दो इसको, या फिर अडेप्टिव immunity बोल दो, बात एक ही है। ये कैसी होती है, स्पेसिफिक होती है, आपके पर्टिकुलर एक पैथोजन के खिलाफ अलग एक एक तरीके से काम करती है। सेल्फ या नॉन सेल्फ में इसमें रिकॉग्निशन कर सकती है ये, यानी कि आपका, आपको इसको पता होता है कि हमारा खुद का सेल कौन सा है और भारी सेल, भारी पैथोजन कौन सा है, अपने ही खिलाफ एक्ट नहीं करती है। इम्यूनोलॉजिकल मेमोरी अपने अंदर रख लेती है, यानी कि ये कोई पैथोजन आया तो अपने आप को याद कर लेती है कि मैं इस पैथोजन से इस तरीके से लड़ी थी। ओके, यानी कि इस पैथोजन के ऊपर ये एंटीजन था, इस एंटीजन के खिलाफ मेरे को इस तरीके से एंटीबॉडी बनानी थी, तो अच्छे से अपने आप को मेमोरी कर लेती है। तो immunity में हमने दो पार्ट देखे थे, innate और Acquired. Innate हमने पढ़ लिया, Acquired को हम देख लेते हैं अभी, Active और Passive. सबसे पहले हम बात करेंगे Active immunity के बारे में। देखिए Active immunity क्या होता है, if the host itself produces antibody then it is called active immunity. Active मतलब खुद से, वर्ड याद रखिए, Active मतलब खुद से, यानी कि Active हो यानी कि अपने आप खुद काम कर रहे हो आप, ठीक है, याद रखिएगा Active मतलब खुद से। तो आप खुद की बॉडी अपने आप ही एंटीबॉडी प्रोड्यूस कर रही है, उसको हम क्या बोलते हैं, Active immunity बोलते हैं। इसमें दो चीजें आती हैं, पहला आता है इसमें Natural Active immunity. Natural यानी कि नेचुरली आपकी बॉडी एक्टिवली immunity प्रोड्यूस करेगी। Immunity provided by natural infection, यानी कि नेचुरली आपकी बॉडी में कोई पैथोजन गया और पैथोजन जाने के बाद आपकी बॉडी ने एंटीबॉडी बनाई उस पैथोजन से लड़ने के लिए, तो वो क्या हो गया हमारी Natural, क्योंकि Natural की आपको मिली पैथोजन से मिली, एक्टिवली आपकी बॉडी ने खुद बनाई immunity बनाई, ठीक है, तो वो क्या हो गया हमारा Natural Active immunity. अब हम देख, अब इसमें दूसरा आता है हमारा Artificial Active immunity. आर्टिफिशियली हम अपनी बॉडी से इम्यून रिस्पॉन्स करवाएंगे, यानी कि आर्टिफिशियली हम ऐसा कुछ काम करते हैं इसमें जिसमें कि हमारी बॉडी एंटीबॉडीज का प्रोडक्शन करने लग जाती है।
Immunity provided by vaccination, सबसे कॉमन एग्जांपल है इसका। ये देखिए, हम जब टीके लगाते हैं, हम हमारे जो टीके लगते हैं, वैक्सीनेशन करवाते हैं हम, तो उस टाइम पे क्या होता है, हम किल्ड पैथोजन हमारी बॉडी में डालते हैं, किल करके इनएक्टिव करके हमारी बॉडी में पैथोजन डाला, ठीक है, जिससे हमारा immune system क्या हो जाए, ट्रिगर हो जाए और immune system को पता चल जाए कि ये पैथोजन अगर इस तरीके से आया तो उसके खिलाफ हमको इस तरीके से एंटीबॉडीज का प्रोडक्शन करना है। तो हमारी बॉडी खुद ही एंटीबॉडी बना रही है, लेकिन हम क्या करवा रहे हैं, उसको आर्टिफिशियली करवा रहे हैं। हमारे immune system को बेवकूफ बना के क्या करवा रहे हैं, उसको immune system को बता रहे हैं कि इस पैथोजन के खिलाफ हमको पहले से प्रिपेयर रहना है। ओके, तो वो क्या होएगा हमारा Artificial Active immunity. दोनों ही केस में क्या हुआ, हमारी बॉडी ने खुद ही एंटीबॉडीज प्रोड्यूस आपका प्रोडक्शन करा। अब आता है हमारा Passive immunity. Passive मतलब हमारी बॉडी खुद प्रोड्यूस नहीं करेगी antibody, but antibody produced in other host provide immunity, then it is called passive immunity. अब immunity हमारी बॉडी खुद नहीं बना रही, वो बाहर से ले रही है। अब वो बाहर से किसी से भी ले सकती है। तो Passive immunity में सबसे पहला आता है हमारा natural passive immunity, naturally passive भी, ठीक है। इसमें क्या होगा, IgG produced, antibody produced in the mother cross placenta and protect the foetus up to six month of age. यानी कि आपका जो प्लेसेंटा होता है उसको क्रॉस करके जो मदर की एंटीबॉडी होती है वो चली जाती है आपके फीटस के अंदर और उसको प्रोटेक्ट करती है। तो एंटीबॉडी जो है वो नेचुरली डेवलप हुई है मदर के अंदर, मदर के खुद की एंटीबॉडी है, लेकिन हमारी जो फीटस है उसने तो खुद नहीं बनाई ना, तो इस वजह से क्या होगा, ये Passive हो गया। तो आईजीजी एंटीबॉडीज को रेडीमेड एंटीबॉडी मिल गई, बनी बनाई एंटीबॉडी मिल गई मदर से डायरेक्ट, तो क्या हो गया हमारा Natural Passive immunity. दूसरा आता है इसमें क्या, Artificial passive immunity. आर्टिफिशियली हम एंटीबॉडीज डालते हैं। प्री फॉर्म्ड एंटीबॉडी या फिर readymade antibodies are injected into a host for immunity. Example antivenom या फिर रेबिस वैक्सीन, यानी कि रेबिस वैक्सीन मतलब एंटी रेबिस एंटीबॉडीज ही होती हैं। आपका एक दिखा देता हूं मैं, जैसे कि आपका ये स्नेक वेनम है तो इसमें क्या है, एंटीबॉडीज हैं, तो डायरेक्ट ये एंटीबॉडी हम पेशेंट के अंदर इंजेक्ट कर देते हैं, ठीक है। तो रेडीमेड एंटीबॉडी पेशेंट की बॉडी में चली गई, तो कैसा हो गया ये Artificial, यानी कि हमने एंटीबॉडी जो है बनी बनाई बाहर से डाली तो वो Artificial हो गया। ओके, Natural तो डेवलप नहीं हुई, हमने डेवलप करवाई तो वो Artificial हो गया। पैसिवली क्यों बोला, क्योंकि हमारी बॉडी ने खुद तो प्रोड्यूस करी नहीं, उसको बाहर से बनी बनाई मिली है, ठीक है, तो क्या हो गया, Passive हो गया। तो Artificial passive immunity इसको बोल देंगे हम। अब हम देखते हैं हर्ड immunity. हर्ड immunity देखिए क्या होता है। Herd immunity is also known as community immunity, यानी कि एक पर्टिकुलर कम्युनिटी को आपको जो immunity मिली जाती है उसको क्या बोलते हैं हम, हर्ड immunity कहते हैं। Is a concept of, uh, concept in epidemiology and public health. तो एक अच्छा कॉन्सेप्ट होता है आपका ये एपिडेमियोलॉजी और पब्लिक हेल्थ में।
It occurs when a significant portion of population becomes immune to a particular infectious disease. यानी कि 100 लोगों में से 80 लोग जो हैं वो उस पैथोजन के खिलाफ क्या हो गए, आपका इम्यून हो गए, कि वो इन्फेक्शन जो है, वो पैथोजन जो है उन 80 लोगों में इन्फेक्शन कॉज नहीं कर पा रहा है, तो उनको क्या हो गया, वो आपके पूरी पूरी पॉपुलेशन को हम क्या बोल देंगे, उनको हर्ड immunity मिल चुकी है। तो जो इन्फेक्शन है वो इम्यून कैसे हुए वो 80 लोग, आइदर थ्रू Natural इन्फेक्शन, हो सकता है उनको इन्फेक्शन हो गया, उनकी बॉडी फिर रिकवर कर गई हो, या फिर हो सकता है उनने वैक्सीनेशन करवा लिया हो। दोनों ही केस में क्या होएगा, पेशेंट को जो भी पॉपुलेशन है उनको क्या हो जाएगा, हर्ड immunity मिल जाएगी। तो ये एक पर्टिकुलर पर्सन की नहीं, एक पर्टिकुलर पॉपुलेशन की बात हो रही है इसमें, उसको क्या बोलेंगे हम, हर्ड immunity कहते हैं। When a sufficient portion of a population is immune, तो कुछ सर्टिफिकेट पोर्शन जो होगा, कुछ पर्टिकुलर एक पोर्शन 80%, 90%, 99% जो पॉपुलेशन है जो आपका एक इम्यून हो जाएगा, the spread of disease within that community is significantly reduced और इवन हॉल्टेड। तो जो, जो इन्फेक्शन है, जो डिसीज है, जो कॉज हो रहा है उन लोगों में, उस पॉपुलेशन में, तो वो क्या होगा, वो कम हो जाएगा, वो फैलना कम हो जाएगा, और इवन हॉल्टेड, या फिर हो सकता है वो रुक भी जाए, क्योंकि आपका इन्फेक्शन भी एक पर्सन से दूसरे पर्सन में ट्रांसफर होने के लिए भी आपका दूसरा पर्सन भी ऐसा होना चाहिए कि उसमें भी बीमारी हो जाए। लेकिन अगर 100 में से 80 लोग आपके इम्यून हो गए या 90% लोग जो हैं इम्यून हो गए, तो आपका, आपका जो वायरस है या फिर उस, आपका जो पैथोजन है वो उस स्पीड से नहीं फैलेगा जिस स्पीड से वो फैल, पहले फैल रहा था। तो वो डिसीज जो है वो आपका होना हो सकता है कम हो जाए या फिर वो रुक जाए। तो उसको क्या बोलते हैं हम, हर्ड immunity कहते हैं। तो स्टूडेंट्स, ये हमारा छोटा सा लेक्चर था आपके immunity के ऊपर। आई होप आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।